। इस से पहले वाले एपिसोड्य noodle पर हमने शीखा उपक्रव कंडल इक उधिक शीखनेगें तेखमें से, इसके पहले वाले एपिसोड परे पॉम नेॉट १े इसके बारे में जो तीन और तीन से जादा केंडल्स के साथ फ़र्म होते हैं तो अभी हमने सिंगल केंडल्स पैटन्स के बारे में सीख लिया है अगर आपने एपिसोड नहीं देखा है तो मैं आयो बिटन पर लिंक देदूँगा आप आयो बिटन पर जो वीडियो आरी उसस bullish and bearish kicker अब Japanese लोगों ने जो नाम दिये हैं यहां पर kicker क्यों बोलते हैं इसी से बड़ा ध्यान से समझेगा आपने देखा होगा जब Martial Arts करते हैं Bruce Lee को देखा होगा जब वो kick मारता है तो वो हवा में होती है अभी तो मैं नहीं कर सकता मेरे क्योंकि आपको concepts clear होने जरूरी है और वीडियो इंट्रस्टिंग बनाना भी जरूरी है और एक इंसान जब kick मारता है अपने देखा भी होगा मेरी drawing भी तनी अच्छी नहीं है तो यहां पर नहीं होती है वो kick ऐसे गाती है उपर हवा में राइट यहां पर भी कुछ इसी तरीके से एक pattern बन रहा है वो pattern क्या है मैं आपको अभी बताओंगा और बेरेश के कर जो होता है वो होता है किक नीचे की तरफ कि बहुँ जो kick मारी हवा में उड़ते हो है नीचे की तरफ किक मारी है तो जो नीचे के कमारी है वो हो le excellence की तरफ लेगे गजा रहा है थो अब यहां पर ऐब देख रहे हो यहां और दोनों का ही बनना ज़रूरिया भी candles क्या है क्या बताती है अब इनको समझते हैं पहली candle आपको एक red candle दिख रही है एक बेरिश candle दिख रही है उपन हुआ था प्राइज यहां से छोजवा यहां पर अगर आप याद करोगा मैं सिंगल कैंडल को देख रहा हूँ अभी मगर सिर्फ इसी कैंडल को देखू तो यह कैसी चैंडल दिख रही है आपको आपको यादि सिंगल चैंडल स्टिक पैटरंस के अंदर में लास्ट के सीखी थी कौन सा गैंडल स्टिक पैटन के ऊपर बात करी दी यहां पर इस कैंडल को देखते हैं यह रेड गलर की कैंडल है दूसरी जो आप कैंडल देखते हैं प्राइज हमारा यहां से ओपन हुआ यहां पर जाके क्लोज हो गया राइट सो अगें आपको एक मारू ता वो नीचे गिर गया असी रुप पे हो गया पाट अगली कैंडल में अगर आप ध्हान से देखो मारू बुजुक में क्या होता है जो ओपन प्राइज होता है वही हाय होता है तो जो हाय था वो भी 100 रुपई था प Alors अगली कैंडल में जब वो ओपन हुआ तो सीधा 110 से open हुआ और जब close हुआ तो for example 130 पर जाके close हो गया example ले हमें तो यहां पर आपके सामने के example है कि यहां से open हुआ sellers ने बहुत कोशिश करी price को नीचे लेकर जाने की वह 80 रुपे तक ले भी गए पट अगली ही candle में वाल्यूम का भी गेम है अब यहां पर आप जो जितने भी पैटन सीखने वाले जो दो केंडल से बनते हैं आपको देखना है पहले वाली केंडल के बाद जो दूसरी केंडल में वाल्यूम ज्यादा होना चाहिए वह जब आपने डीमेट अकॉंड में लॉग इन करेंगे वहा आपको नहीं पता भी दर तो आयो बटन पर लिंक है कंप्लीट आप प्लेलिस देखो इसमें मैंने टेक्निकल एनलिस सिखाई हुई है यूवल लॉन अलोट अफ तेंग्स तो अगेन अगर आपके पास अभी तक अपना डीमेट अकाउंट ही नहीं है डिस्क्रिप्शन कमे तो यहां पर आपने क्या देखा कि हुआ गया जो प्राइज है उसने जंप किया जो हाय था पहले वाली केंडल का वहां से बढ़कर ओपन हो गया दूसरी केंडल में और वॉल्यूम भी आपको जादा बढ़ता हुआ दिखता है तो इट मीन्स एटेजा बुलिश किकर अब सिमिलरली बेरिश किकर में क्या होता इससे समझ लेते हैं आपको पता है जो ग्रीन क्लर की एंडल होती है उसमें ओपन कहां से फ्राइज होता है नीचे से ओपन होता है तो बायर्स ने पूरी कोशिश करी वह एक सु घो तक ले गये प्राइज को पटस अगली ही केंडल जो लेके जाने की एंड एक्जैंपल के तौर पर वो 70 रुपे पर प्राइस को ले गए जो क्लोज हुआ अब यह क्यों कि मारू बुजू कैंडल है तो यहां पर आपको क्या दिख रही है कि जो लो है वही हमारा क्लोजिंग प्राइस भी है पट जरूरी नहीं कि किकर में दो दिखती है डाट इस ऑलसो के दोनों केसे में चलेगा मारू बुजू कैंडल मिलती है मतलब आपको स्ट्रॉंग सिंगनल मिल रहा है यहां तक आपको कंसे प्लेर हुआ होगा अब जैसे हमने दोनों ही कंसेप्ट को समझा है कि बुलिश के कर कैसे बनता है इसमें क्या ड बड़ी हो अगर वह चोटी भी है तब भी चलेगा तो यहां पर आपको दिखा कि आपने एक किया रेड केंडल को और उसके बाद गैप अपनिंग होती है तो हमने बात करी दी कि अगर गैप अपनिंग हो रही है हमारी एक रिक्वार्मेंट थी है कि यह तब भी बुलिश क अगयद यहां पर गया होगा तो यहां पर मैंट बार स्प्राइब को बहुत ओपर यहां पर जाके यह तो यहां पर आपको थी prophecies कर इसके बाद क्या हूं अब आप कहां से entry ले सकते हो, so that's a good question, यह जो आपको यह दो candles दिखी है, यह जो आपको दो candles दिखी है, आपको भी confirmation का वेट करना, आपको तीसरी candle भी बनने देना है, जो तीसरी candle है, देखो यहां पर यहां से open होई, थोड़ा नीचे open होई, but doesn't matter, जब वो close होई, तो पहले वाली candle के high के ऊपर close होनी चाहिए, यह बनाया था, इसके ऊपर जाके यहां पर close होई है, इसका मतलब है हमें confirmation मिल गया, अब जब हमें confirmation मिल गया, हम यहीं से entry लेंगे, हम इसी closing price से entry लेंगे, हमारे entry level होगा, और हमारा stop loss क्या होगा, जल्दी से बताओ, हमारा stop loss होगा, जो अब हम बात करते हैं, bearish kicker के बारे में, let's talk about bearish kicker, all right, मैंने आपको अगर याद हो, जो मैंने आपको fundamentalist बताए दे, कि जितने भी bullish candlestick patterns हैं, वो आपको chart के bottom पे देखेंगे, और जितने भी bearish candlestick patterns हैं, वो आपको chart के top पर देखेंगे, all right, तो यहां पे आपको chart के top पर एक pattern देख रहा है, वो pattern कौन सा है, bearish kicker, यहां पर थोड़ी सी shadow है, मैंने का shadow हो सकती है, बड़ अगर shadow ना हो, तो वो और जादा strong signal है, दूसरी candle में उतनी बड़ी shadow नहीं है, all right, तो यहां पर यह मारू बजू है, मैंने बताया था, मारू बजू पर छोटी सी, आपको shadow दिख सकती है, विक दिख सकती है, that is okay, so अगर आपने नहीं देखिए, पहला वाला episode तो आप जाके देख सकते हो, आपको समझा जाएंगे concept, अब यहां पर हम क्या देख रहे हैं, क्या हमें gap down opening चाहिए थी, the answer is yes, हमें gap down opening चाहिए थी, तो यहां पर gap down opening हमें मिल गई है, उसके ब बाद आपको जब इतना बड़ा gap down opening दिख रही है, आप confirmation का wait करते हो, confirmation क्या है, आपको यहां पर दिखा, कि जो पहले वाली candle का low था, और इस वाली candle का low है, यह same है, अब यह क्या यह मैं आपको भी बताऊंगा, यह low बनना क्या जरूरी है, क्या नहीं है, I'll just tell you about that, यहां प close हो, वो अगली candle में हुआ है, तो हमारी entry कहां पर होगी, हमारी entry इस point पर होगी, यहां पर जहां पर जाके close हुआ है, यह हमारी entry होगी, और हमारा stop loss क्या होगा, जो वो पहले वाली candle थी, इसका high हमारा stop loss हुआ, तो यह हमारा stop loss हुआ, और यह हमारा entry हुआ, और उसके बाद भी जो जब तक ट्रेंड रिवर्सल का आपको साइन ने दिख रहा तब तक आप वेट कर सकते हो प्रॉफिट का और उसके बाद जब ट्रेंड रिवर्सल होना शुरू हो जाए यू कन बुक यो प्रॉफिट आपको पैसा जो भी आप कमाने वाले हो मिलेगा तो यह हमने सीख होता है जैसे बड़ी मचली छोटी मचली को लिए जाती है यह कुछ पैटन उसी तरीके से जापनीस लोगों ने इसके उपर इसका नाम रखा है एंगल करने का मतलब होता है लिग जाना तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहे है एक रेड कलर की कैंडल दिख रही है एक ग्र डूसरी है ग्रीन पंद इलल भूए है पहले पिसमें एक चीज ध्यायर रखनी होती है कि जो पहले वाली उपर Getting Sahara EPA नाप्र सब्सक्राइब ऑ डिए तो यहां-पर यहें पन यहीं पर यह से पहले यहां यह लिए आपको बता opening उपर होती है यहां पर closing उपर होती है so हो सकता है opening और closing same होई हो यह candle यहां तक की पूरी हो but यह ज़रूरी है इस condition में कि वो जो green body है उसके अंदर आ जाए green body के अगर उपर होगी then it will not be engulfing अगर यह उपर निकल जाएगी तो यह engulfing नहीं होगी engulfing के लिए हमारे जो main condition है वो यह है कि जो body है red candle की वो green candle के अंदर होनी चाहिए all right यह हमें समझ आ गया similarly bearish के अंदर bearish engulfing में हमारे लिए जो requirement हो क्या है जो पहले बनेगी green candle दूसरी बनेगी red candle बट जो green candle है वो पूरी की पूरी red candle के अंदर आ जाए so that is our main requirement अगर यह बन रहा है pattern दूसरा volume का खेल है volume देखना है जो अगली जो candle बन रही है पहली candle के बाद जो दूसरी candle बनेगी उसमें volume बढ़ता हुआ होना चाहिए so this is a requirement and now what you see is कि अगर ऐसा pattern बनेगा अब अगर बुलिश है तो कहां पे बनेगा चाहँ के top पे बनेगा चाहँ के bottom बनेगा योराइड चाहँ के bottom पे आपको bullish engelfink pattern बनता हुआ अगर देखता है तो वहां से trend reverse हो सकता है वहां से price उपर जा सकता है तो यह आपको बता रहा है bullish engelfink और bearish engelfink कहां पे जो हमारे bearish candle stick pattern होते हैं बनेदे चाहँ के bottom पे चार्ट के टॉप पे चार्ट के टॉप पे आपने बनता हुआ देखा बेरिश एंगल्फिंग पैटन उसके बाद क्या होगा प्राइज जाएगा नीचे अब इसे हम रियालिटी में भी देख लेते हैं चार्ट के ऊपर किस तरीके से यह पैटन्स बनते हैं यहां पर मैंने आपको दोनों ही चीज़ें दिखाई हैं इसा हो रहा है अगर ऐसा हो रहा है हमारी दूसरी रिक्वाइमेंट की वहां पर जब यह पैटन बन रहा हो वो चार्ट के बॉटम बन रहा हुआ हो तो ने देखना जरूरी है वो टॉप पे नहीं बनना होना चाहिए तो अगर वो आपको देख रहा है नीचे बनता हुआ चार्ट के बॉट्टम पे बनता हुआ तो यह होगा बुलिश इंगल फिंग इसके बाद क्या होगा ट्रेंड रिवर्स हो जाएगा अब ट्रेंड रिवर्स हो तो यहां से आपको क्या दिखता है यहां से आपको दिखता है डाउंड रेड अगें यूगन में इस नॉट बॉलिश इंगल फिंग यह चीज किया इससे समझ लेते हैं अब यहां पर आप देखिए कि पहले ग्रीन कैंडल बन रही है बड़ी उसके बाद एक छोटी रेड बन रही है तो क्या यह बुलिश इंगल फिंग होगा अगर वह चार्ट के आपको बॉटम बे भी दिखता दिया अंसर इस नो हमारी रेक्वामेंट है कि पहला रेड होना चाहिए और दूसरा हमारा ग्रीन होना चाहिए और ग्रीन बड़ा होना चाहिए रेड छोटा होना तो अगर उल्टा होगा तो बुले शेंगल फिंग नहीं है बेरेश इंगल फिंग अगें आपको देख रहा है कि यह ग्रीन कैंडल थी उसके बाद एक रेड गेंडल बन गई अगें वह आपके लिए एक बेरेश इंगल फिंग का साइन है अब यह आपको हो सकता concept clear हो रहे है अब कुछ लोग कहेंगे हमारा फेवरेट सो बुलेश हरामी इसका नाम है बुलेश हरामी बेरेश हरामी केंडल शिक पैटन अब यह क्या होते हैं से समझते हैं वेल हरामी जापनीज में प्रेग्नेंट लेडी को बोलते हैं यह आपका इंडिया वाला हरामी नहीं है यह ज हुआ कन्तिनख़ घरते हैं पर क्या होता है क्या पता है इसे समझते हैं क्योंकि वुलिष है तो बुलिष चाहिए टौप पर बनेगा बोटम पर बनेगा यू अधार पे बुलिश हरामी पैटन बनता हुआ देखता है इससे हमें क्या पता लगता है कि ट्रेंड रिवर्स हो सकता है अब एक चीज यहां पर रेक्वाइमेंट देखो यह एंगलफिंग पैटन का थोड़ा सा उल्टा लग रहा है पहले हमने क्या देखा था कि जो रेड गैंडल चोटी घ्रीन कैंडलब अब उल्टा हो गया आप यहां पर रीड कैंडलबडी है और ग्रीन हैंडल छोटी यहां पर आपको क्या दिख रहा है इसे से इंह दो यह एक्रीन केंडल में प्राइज नीचे से ओपन उधा है इसका मतलब क्या है यहां पे आपटेंग ऑपन दिखिया का लिभी है शुरू हो गए है it can be a sign of trend reversal आपको समझा रहा है कि अब trend reverse हो सकता है so यह आपको bullish रामी पैटन बताता है बेरे शरामी पैटन आपको क्या बताता है इससे समझते हैं बेरे शरामी पैटन क्या बताता है कि यहां से ओपन हुआ था यहां पर जाके close हुआ यह हाय बनाया यह लो बनाया और उसके बाद एकदम से जब close हो गया price gap down open होता है और उसके बाद sellers हावी हो जाते हैं वो price को all the way down नीचे ले आते हैं यह उसने example के लिए लो बनाया यह हाय था तो अब क्या हुआ है यहां पर seller's control में है और यहां पर buyers control में क्योंकि buyers control में है तो यह bullish रामी pattern हुआ वहाँ पर seller's control में है तो यह bearish रामी pattern हुआ और यहां पर बनेगा चाट के top पे बनता हुँआ देखेगा और वाहल से Trend डिर्वर्स हो सकता है आई होप आपको चीजह समझ आरही है आगे बढ़ते हैं आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से यह आपको बनता हुँआ देखेगा आपको चाट के उपर सो आपको चाट पर कुछ इस तरीके से बुलिश रामी पैटन देखेगा यहां पर आप देख सकते हो कि एक रेड़ कैंडल है उसके सेंटर में उसका बेभी यह मदर होगा यह बेभी हो गया बेभी आपको देख रहा है पर बोड़ी के अंदर ही होना चाहिए बोड़ी के ऊपर नीचे निकल केंडल को देखते हो what you will see here is कि जो प्राइज है वो पहले वाली केंडल के यह जो हाय था यह था इसके ऊपर जाके क्लोज होना चाहिए तो क्लोज हुआ यहां पर आपकी एंट्री कहां से होगी यहीं क्लोजिंग से होगी तो यहां पर जाके इस जगां से जाके आप एंट् क्लोज क्या होगा जो पहले वली केंडल आपको दिख रही है जो मदर केंडल दिख रही है आपको मदर केंडल के लो का आपका स्टॉप लॉस होगा and then you have a way to go all right I hope things are being clear to you next आगे देखते हैं हम बेरिश यहां पर हरामी पैटर्न को भी देख लेते हैं पैटर्न में what you can see एक green candle है बहुत बड़ी candle आपको दिख रही है उसके साथ सथ आपको एक छोटी baby candle दिख रही है red color की तो यहां पर आप क्या देखते हो कि close तो यहां पर हुआ था पर उसके बाद जो opening होई वो gap down opening होई and sellers price को नीचे लिए है and then अगर आप confirmation का wait करते हो तो हमें क्या देखना है कि low के नीचे का closing चाहिए लोग के नीचे का closing आपको अगली candle में मिल गया close होगे नीचे उसके बाद आपने यहां से entry ली and आपका stop loss क्या होगा जो आप देख रहे हो यहां पर इन दोनों ही यहां पियर्सिंग लाइन और डाक्लाउड कवर क्या होता है नाम कितरे इंट्रस्टिंग ना पियर्सिंग लाइन डाक्लाउड कवर वेल बड़ा सोस समझ के नाम रखे हुए है अब यह पियर्सिंग लाइन अभी आपको लाइन तो देख रहे है यह लाइन जो है यह बहुत इंपॉर्टेंट इसके अंदर तो इस लाइन के कंसेट को आप समझ लीजे और डाक्लाउड कवर यह आपनीज लोगों ने रखाई तो इसका भी कंसेट जो है मैं आपको भी चौज़ेंट जो होगी बुलिश केंडल यह भी चोटी बड़ी हो सकती है अब आप यहां पर कंसेट को समझें कंसेट किया है कि जो हमारी पहली केंडल है और दूसी केंडल जो आप देख रहे हैं यहाँ पर प्राइस कहां से ओपन हुआ जल्दी से बताओ प्राइस हमेश नीचे होता है तो यहां पर जाके क्लोज हुआ उसके बाल आपने क्या देखा यार प्राइस तो और गिला आपने क्या देखा प्राइस यहां से उपन हुआ इसका मतलब है हमारा ट्रेंड तो कंटीनियू था जो ट्रेंड चल रहा था वो ट्रेंड कंटीनियू चल रहा था आ अब यह पिर्सिंग लाइन यह बुलिश चैंडल से पैटन मलब यहां से ट्रेंड डिर्वर्स हो सकता है तो आपको कैसे पता लगेगा आप तो देख रहे हो कि भी आप प्राइस तो नीचे जाता जा रहा है तो आपने पहले गैंडल देखी कैंडल बढ़िया बनी यह रेड कितना जो आप पहले कैंडल देख रहे हो आप के लिए मैंने लाइन ड्रॉ कर दिया आपको हमेशा आपको चार्ट पे लाइन ड्रॉ करने का मौका तो मिलेगा नहीं पर आप अपनी आखों से देख सकते हो कि जो यह बॉड़ी है इसके बीच में अगर आप एक लाइन ड्र क्लोल बना लिया अगली कैंडल में ओपन नीचे से वा था बट ओपन नीचे से होने के बावजूद बायर्स ने कंट्रोल लेकर आए और इतना कंट्रोल लेकर आए कि 50% से उपर वो ले गए क्लोजिंग प्राइस को हाई जो भी था हाई उपर था तो अगर इस तरीके के को क्या है कि प्राइस तो जी यहां से ओपन हुआ था क्लोज यहां पर हुआ था उसके बाद क्या देखा गया कि भी अबायर्स कंट्रोल में थे प्राइज ग्याप अपन हुआ उपर उपन हुआ आपको यह अच्छा है ट्रेंड उपर ही जा रहा था प्राइज यहां से उपन हुआ बड़ उसके बाद सेलर्स कंट्रोल में आ गए और इतने कंट्रोल में आए कि जो क्लोज हुआ है वो पहले वाली केंडल के अगर हम मिड में एक इमाजिन लाइन रखते हैं तो उस बॉड़ी के जो आपका 50% देख रहा है उससे नीचे जाके क्लोज हुआ है तो इसे हम डाक लाउड कवर बोलेंगे तो पैटन्स इतने सारे हैं इसलिए मैंने एक वीडियो में सब कुछ कवर नहीं किया वरना आपके दिमाग के उपर से डाक लाउड कवर चा जाते और सब कुछ उपर से जाता हम इने ब्रेक करके क्यों सिखा रहे हैं क्योंकि आप सीखो इन्हें चार्ट में बनता हुआ देखो आप पेपर ट्रेड करो या एक स्मॉल कैपिटल से ट्रेड करो बड़ आपको उसका एक्स्पिरियंस मिल इसलिए यह आपको time to time apsitude मिल रहे हैं आप जो सेखा है ओप आप सथने के साथ बैठे यहों चीजों को लिख रहे हöं और इनकी practice करने वाले ओगर इनकी practice करने वाले हो, you re going to make money, इस अगर aps प्रेक्टियड करो। सिर्फ सुन लोग क्योंकि मैं आपको बता चुका हूं सिर्फ ट्रेनिंग लेना और ट्रेडिंग करना बहुत फरग होता है ट्रेइनिंग बहुत सरे लोग ले लेते हैं पर ट्रेडिंग नहीं कर पाते हैं क्योंकि आप पीछी से भूल जाते हैं और प्राक्टिस ही नहीं करते हैं आप लॉस बॉक ना करो इसलिए जो चीए सीख रहे हो मैं इतना टाइम लगा के यह वीडियो काफी लेंदी बन रही है जो कि मेरे लिए अच्छा नहीं है इस यूटिवर इस नाट गूट इतनी बड़ी बड़ी वीडियो बनाना चोटी वीडियो लोग जाधा देखते हैं बड़ फिर भी मैं आपके लिए टाइम लगा रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि कंसेट्स क्लियर हूं सो मेरे लिए एक ही चीज आपसे मुझे चाहिए कि आप प्रैक्टिस करो अगर आप प्रैक्टिस नहीं करने वाले कि ट्रेनिंग बनाना ही वेस्ट है आल्राइट सो आप इनकी प्रैक्टिस जरूरू कीजएगा ना हो आपको डाक्लाउड कवर के बारे में समझ आ गया कि आपको पहले यहां पे एक ग्रीन कैंडल दिखी फिर एक रेड कैंडल दिखी और रेड कैंडल में जो आपको दिखा कि पिछली वाली बॉड़ी से 50 पसें नीचे जा आप ध्यान से देखो अब देखो इस तरीकी के हमारे पास ना जो कैंडल के फॉरमेशन जे डेली हो रहे होते हैं पड़ ध्यान नहीं देते पड़ अगर आप ध्यान दो तो चल रहा था यहां पे डाउंट्रेंड डाउंट्रेंड में आपने क्या देखा इसके बाद कि य पुष किया प्राइस को उपर और पहले वाली कैंडल के 50% से उपर जाके क्लोज हुई है ग्रीन कैंडल डन यह दो कैंडल ने आपको बताया कि यह है पियर्सिंग लाइन और इसके बाद यूसी की प्राइस उपर गया और यह प्राइस को आपने उपर जाते हो देखा यह अब वॉल्यूम का भी धियान रखा कीजिए कि वॉल्यूम अगली कैंडल में ज्यादा होना चाहिए ऑल्राइट सिमिलरली हम एक और एक्जामपल लेते हैं डाक क्लाउड कवर को देखें अब यहां पर देखिए पहले डाक क्लाउड कवर में कौन सी कैंडल बननी है ग्री अगर यह आपको देख रहा है कि यह अप ट्रेंड में ऐसी चीज़ बनी है तो यह डाक लाउड कवर है और डाक लाउड कवर अगर बन रहा है देन प्राइस नीचे जा सकता है और आप उसके हिसाब से अगर आप option trading कर रहे हो अगर आप options buy करते हो तो आप put खरी सकते हो आने पे भी you can make money so dark cloud cover again यहां पर एक ग्जामपल बन रहा है और उसके बाद UC की प्राइज नीच रहे है और आपको चीज़े समझ आ रही है चलो आज के लिए हम एक last candlestick pattern और समझेंगे so हम जब 2 candlesticks की बात करें 2 candlestick patterns so now let's talk about tweezer bottom and tweezer top आपको नाम बड़ें इंट्रसिंग लग रहे होंगे वेल ट्वीजर नाम है जापनीज लोगों ने चिम्टी के ऊपर रखा हुआ है अब देखा ना चिम्टी जिससे चीज़े पगड़ लेते हम तो चीज़े पगड़ने के लिए यूज होती है घर में इन फैक्ट आपने रोटी देखी होंगी रोटी जब व पड़ भी चिम्टे का जो काम करता है तो यह जो ट्वीजर है यह भी कुछ उस तरीके से यह अब यह क्या है मैं आपको बताता हूं नाम उन्होंने बड़े दिमाग लगा के रखे हैं अब यह चीज़े हैं क्या इसे समझना है अब इस तरीके कि अगर आपको कैंडल से पै ताके 12 तरीकों में यूज हो जाएगा तो चार्ट पर आपको देखेगा कि सर ने तो ऐसी कैंडल दिखाई थी ऐसी तो नहीं बनी कुछ और बन गई तो कुछ और क्या है अभी concept clear है तो समझा जाएगा तो concept यहां पर यह होता है टूइजर का कि जो बॉटम है अगर यह टूइजर बॉटम लिखा है तो बॉटम का मतलब है कि दोनों का जो लो है वो सेम होना चाहिए तो ऑजी शूड बॉटम लिखाई है तो लो ऑफ बॉथ टॉटम शुड बवी सेम और टूइजर टॉप है तो हाइज बॉध बॉथ जूड स्टाई शुड भी सेम दोनों candles का जो यहां पे high आपको दिख रहा है यह सेम है यहां पे आपको दोनों का low same दिख रहा है in fact मैंने जो candles बनाई है यहां पे आपके लिए इनका high भी same लिया है मैंने बट यह requirement नहीं है मैंने लिया यहां पे भी low same बट यह requirement नहीं है इसका मतलब है कि रिक्वाइड नहीं है मैंने ले लिए आपके लिए एक्जाम्पल के लिए क्योंकि अगर ऐसा बनता है तो यह बेस्ट होता है अगर आपको लो और हाई दोनों का सेम मिल रहा है शैडो के साथ तो यह बेस्ट है यह दोनों मारू बुजू कैंडल भी हो सकती चाहिए कि रहित कि विए शायडव नहीं तब भी कोई इशू नहीं है हमें क्योंते यह बोर्टं आछांग यह बार्र तरीके से बन सकताथ अब वह समझे़ा तो बोाटम याद रखना ब्टं वह बनेयो जो bottom पे बनेगा तो वो कौन सा होगा bullish candlestick होगा या bearish candlestick pattern होगा bullish candlestick pattern होगा तो bottom will be bullish and top top पे बन रहा है तो वो होगा bearish I hope concept player हो रहा है अब यहां से एक और चीज़ मैं आपको example दे रहा हूँ आपको candle दिखती है कुछ इस तरीके से मैं अभी red or green की बात नहीं कर रहा हूँ वो colors भी change हो सकते है ठीक है तो यहां पर यहां पर आपको क्या दिखता है कि अब यह इस तरीके से candle बनती है मैं इसमें color भी कर देता हूँ आपके लिए मेरको एक minute लगेगा मैंने आपके लिए color भी कर दिया जितना आपके लिए यहां पर कर सकते हैं okay so I have just colored them बच्छमन में paint करते थे थे न MS office के साथ आपको paint भी मिलता था windows में all right so my drawing बुरी है थोड़ी सी forgive me for this but anyways तो आपको यहां पर क्या दिखता है कि आपको एक तो shadow बहुत बड़ी दिख रही है एक shadow आपको ऊपर की छोटी दिख रही है ठीक है नीचे का आपको लो सेम दिख रहा है और अभी यह बड़ी candles नहीं यहां पर बड़ी candles लेती हमने यह दोनों छोटी candles है यह small bearish candle है वह small bullish candle है तो क्या यह tweezer bottom होगा अगर bottom बनेगा the answer is yes होगा होगा क्योंकि लो सेम है that's the only requirement और अगर आपको मान लो इस तरीकी की कुछ बड़ी-बड़ी candles दिख जाती है example के तौर पर एक की shadow इतनी है एक की shadow इतनी है और उसके बाद आपको दिखता है वह छोटे-छोटे हाई है अब यहां पर अगेन आपके रिए पेंट कर देते हैं जल्दी से पेंट कर देते हैं अब आप मुझे बताइए क्या यह टूइसर टॉप होगा यह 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 सोगा क्योंकि दोनों का हाय से अब इतना समझ आ गया तो बारा तरीकी के पैटन्स बने आपको सब समझ आएगा कि वहां हमारी एक ही इक रिकॉमेड टॉप पर बन रहा है जिन केंडल्स का आपको हाय सेम दिख गया यह क्या बन रहा है टॉप पर टॉप जिनका आपको लो सेम दिख गया यह क्या बन रहा है टूइजर बॉटम कंसेट क्लियर कंसेट क्लियर हो गए बहुत काम होगा आपको फाइदा भी बहुत होगा अब आपको किस तरीके से बन होने चाहिए लो सेम है बिल्कुल ठीक है लो सेम है तीसरे यहां पर मार्केट में ट्रेंड बढ़ता हो देखेगा परफेक्ट आपको ड्वाटम समझ आ गया कि यहां पर आपका जो ट्रेंड है वह सेम होना चाहिए उसके बाद आपका जो हाई है वह सेम होना चाहिए हाई दोनों का सेम है केंडल डजन मैंट चेंडल चेंज हो सकती है कंसेट क्लियर होने चाहिए और उसके बाद क्या होगा बूम प्राइज नीचे जाएगा यह ट्रेंड रिवर्सल का साहिन है और आज आपने कौन-कौन से केंडल के बारे में सीखा जलती से रिवाइस करो आपको बता देता हू मैंने पूरी कोशिश करिए कि एक ही वीडियो में आपके डाउट चुड़ वी नाम है मैंने क्लियर करने के कोशिश करिया फिर भी कोई डाउट रहे कर नीचे कॉमें पूछले ना we'll try to make videos for you उसके बाद आपने बुलिश अरामी बेरे शारामी पैटर्न के बारे में सीखा I hope it is your favorite now, उसके बाद bullish angle fing, bearish angle fing के बारे में सीखा, और आपने सबसे बहले सीखा था, bullish kicker and bearish kicker के बारे में, वीडियो गुट भी लिंदी, बट अगर आपके concept clear होते हैं, मुझे बस इस वाद से फरक पड़ते हैं, concept clear हो जाएं आपके, so we tried our best to make these videos for you, अगर आप इन वीडियो को share कर देंगे, तो बहुत सारे लोगों का फाइदा भी हो जाएगा, क्योंकि आपको जो बिलकुल easy language में चीजे सीखनी है, वो इन वीडियो के माध्यम से, I hope आपको मिल रही होगी, तो जो बहुत सारे लोग सीखना चाते हैं, उनके साथ ये वीडियो शेयर कीजे, उनके लिए भी फाइदा, और in fact हमारे लिए भी फाइदा, हमारे लिए जो हमारा purpose है, वो पूरा हो जाता है, कि आप जादा से जादा लोगों तक अच्छी valuable information पहुँचे, इस चैनल को अभी के भी subscribe कर लीजे, क्यों करना सब्सक्राइब और बेल आइकन पर क्लिक करना क्यों जरूरी है, क्योंकि अभी episode 3 रहता है, episode 3 में आप सीखने वाले हैं, उन candlestick patterns के बारे में, जो 3 या 3 से ज़्यादा candles के साथ बनते हैं, आपको ये video valuable लगी, तो आप यहाँ पे एक like जरूर कर दीजे, जिससे हमारा भी थोड़ा सा प्रोज सान बढ़ जाएगा, finally, अगर आपके पास अभी तक demate account नहीं है, आपको share market में invest करने के लिए, trade करने के लिए demate account शहीं होता है, again, description comment box में आपके लिए आपके लिए demate account के लिए आपके लिए सामने खुल जाएंगे, आपके लिए बहुत असान हो जाएगा, so I will see you in the next video, till the time you go self-made,